नाथद्वारा शहर पुष्टि मार्गिय वैशनव संप्रदाय का प्रधान पीठ है जहां भगवान श्रीनाच जी का विश्व प्रसिद मंदिर स्थित है प्रभू श्री जी का प्राकट्य ब्रज के गोवर्धन परवत पर जतिपुरा गाउं के निकट हुआ था महाप्रभू वल्लभाचारे जी ने यहां जतिपुरा गाउं में मंदिर का निर्मान करवा कर सेवा प्रारंब की थी भारत के मुगल कालीन शासक अकबर से लेकर और अंगजेब तक का इतिहास पुष्टि संप्रदाय के इतिहास के समानांतर यात्रा करता रहा समराट अकबर ने पुष्टि संप्रदाय की भावनाओं को स्विकार किया था मंदिर गुसाई श्री विठलनाजी के समय समराट की बेगम बीवी ताज तो श्रिनाजी की परमभक्त थी और तानसेन, बीरबल, टोडरमल तक पुष्टि मार्ग के उपासक रहे थे नाथद्वारा में आठ दर्शन होते हैं श्रीनाजी के श्रैन के दर्शन गर्मियों के सीजन में ही खुलते हैं, बाकी दिनों में श्रैन के दर्शन नहीं खुलते हैं वैसे भीड तो श्रिनाजी के सभी दर्शनों में बहुत पढ़ती है लेकिन भोग और आरती के दर्शन में अधिक भीड रहती है लोग मंगला के दर्शन में काफी आते हैं भोग आरती और मंगला का श्रिनाजी का श्रिंगार और दर्शन मनमोहक होता है शिनाजी का मंदर काफी विशाल है, मंदर में प्रवेश करने के लिए तीन दर्वाजे है मुख्य दर्वाजा मोती महल कहलाता है मोती महल सबसे सामने की तرف बड़ा दर्वाजा है जो चौपाटी की तरफ खुलता है चौपाटी को नाथद्वारा की हरदैस्थली भी कहते हैं दर्वाजे की अंदर एक बड़ा सा चौक है जिसे मोती महल कहते हैं मोती महल के बीच एक फवारा लगा हुआ है मोती महल पार करके एक संगमरमर की गली के द्वारा श्री लालन तक जाया जाता है श्री लालन शिनाजी का बाल सरूप है वहां लालन के दर्शन किये जा सकते हैं श्रीनाजी के प्रवेश का दूसरा द्वार नकार खाना कहलाता है यह दर्वाजा भी काफी विशाल है यहां दर्शनों के समय नगाड़ा और शेहनाई बचती रहती है और इसे बजाने वाले इस दर्वाजे के ठीक उपर बैठते हैं ये दर्वाजा सीधा दर्शन के इंतजार के चौक में जाता है अभी इस चौक में आद्मियों के खड़े रहने की विवस्ता है औरतों के लिए पास में ही एक विशाल चौक, कमल चौक है जो पूरा संगमरमर से जड़ा हुआ है तीसरा दर्वाजा प्रीतम पौल कहलाता है जो अपेक शकरत छोटा दर्वाजा है इस दर्वाजे के सामने बाहर की तरफ श्री विठल नाजी का मंदिर है इस दर्वाजे के अंदर जाने पर ये गली नुमा छोटे रास्ते सीधा कमल चौक तक जाता है कमल चौक से औरतें दर्शन करने जाती है दर्शन में मुख्य चौक में श्री नाजी के दर्शन किये जा सकते हैं वैसे यहां भी काफी भीड रहती है और धका मुक्की भी बहुत होती है। यहां कुछ वेक्ती खड़े रहते हैं जो जनता को किसी टौवल या कपड़े आदी से धीरे-धीरे मार कर आगे बढ़ने को प्रेरित करते हैं। शिनाजी की बड़ी सुंदर मनमोहक काले रंग की संगमरमर की प्रतिमा है जिनके मुख के नीचे ठोड़ी में एक बड़ा सा हीरा जड़ा हुआ है। शिनाजी के प्रतेक दर्शन का श्रिंगार अलग होता है। प्रतेक शिंगार के लिए नए कपड़े बनते हैं। इसके लिए नकार खाना दर्वाजा के वहां दर्जी खाना है जो कपड़े सिलने का काम करता है। इसी के नीचे आदमियों के इंदजार करने का चौक है। इस चौक में साइड में दूद आदी लेकर कुछ लोग बैठे रहते हैं। जो कुछ शुलक लेकर शिनाजी को दूद इत्यादी देते हैं। पासी में शिनाजी की सेवा के लिए जमा होता है। शिनाजी के दर्शन कर किसका मन भाविभूर नहीं होता। कमान चौक के पूर्व की तरफ शिनाजी का प्रसाद मिलता है। शिनाजी का ये प्रसाद बहुत ही स्वादिष्ट होता है। शिनाजी का प्रसाद पूरे भारत में प्रसिद्ध है। कहते हैं शुनाजी का प्रसाद भीट करने से अच्छे-अच्छे काम बन जाते हैं। करने से अच्छे काम बन जाते हैं।